प्रदेश सरकार गाउं के विकास के लिए लाखों रुपए खर्च करती है जिसको लेकर सरकार कई योजनाई चलाती है लेकिन छोटे इस तर के अधिकारी कर्मचारे उन योजनाओं में भ्रस्टचार कर सरकार को पलिता लगाने से पीछे नहीं हटते हैं मामला उजन की महितपूर तहसील का है जहां ग्राम पंचायत मीडा के सरपंच सचिव ने राजीव गांधी सेवा केंदर भवन के निर्माड के नाम पर लाखों रुपए की हिरा फेरी की है और सरकार को चूना लगाया है जिसकी शिकायत पूर्व सरपंच रेखाबाई ने की है जिसमें बताया गया है कि उनके कारेकाल में राजीव गांधी सेवा केंदर भवन निर्माड के लिए 12,51,000 रुपए की सांसद निधी सुिक्रत हुई थी लेकिन गाउं के नए सरपंच ने आते ही सांसद निधी को निकाल लिया और भवन निर्माड के काम को अधूरा छ जमा नहीं करने पर मुखे कारेपालन यंत्री ने सरपंच को पद से हटा दिया है लेकिन सरपंच अभी गाउं में सरपंच वाई जाड़ रहा है जिससे सवाल उठता है कि सरपंच और सचे वधिकारियों के खास गुर्गे हैं जिससे उन पर कोई भी कारवाई नहीं की जा रही है मुल्याकन से अधिगराशी एसर करके दिला पंचाज शियों ने के खार इसकार देगाता है लेकिन मत्री सरपंच को अटाई नहीं गया है तो पूरू में यह मामला पी संग्यान में नहीं है आपके तुरू मुझे पता चल रहा है इस संबन हुए अगर यह मामला पी संग् संग बें नहीं हम साथ जए संग्यान है झाल झाल